नमस्कार आप देख रहे हैं अमरुजाला.com और आपके साथ मैं हूँ अल्पना आज हम योग के सेक्शन में बात करेंगे पीठ के दर्द की पीठ का दर्द जो पौश्चर गलत होने से अक्सर पनप जाता है लेकिन पीठ के दर्द की और भी कई वजह हैं और कई कारण हैं जिन पर विज्ञान काफी कुछ जानकारी देता भी है लेकिन पीठ के दर्द को कैसे रोका जाए कैसे पीठ के दर्द से आप निजात पा सकते हैं अगर आपको ये समस्या जखड़े हुए है योग और प्राणायाम में पीठ दर्द से दिजात पाने को लेकर क्या विकल्प हैं जानते हैं रिशिकांत मुश्वाजी से जो एक फेमस योग गुरू है नमस्कार, मैरीशी आप देख रहे हैं अमरो जाला तो आज हम आगे बात करेंगे कमर दर्द की ये एक समस्या है जो बच्चों में भी पाई जाने लगी है बुजुर्गों की तो अलग बात है बुजुर्गों, महलाओं, बच्चों सभी में ये समस्या खोमन हैं तो हम इसके निदान की बात करेंगे इसको हम किस परकार यूगा से आसनों से इसको दूर रख सकते हैं। उसके बारें बात करेंगे। तो हमने देछा कि सबसे पहले हम वब अप करते हैं। उसके बाद कुछ हाथों की पेरों की एक्सराइज करते हैं, कुछ गर्दन की, कुछ कमर की एक्सराइज करते हैं, फिर उसके बाद आसनों की ओर बढ़ते हैं, तो इसी के करम में हम बढ़ेंगे, आज कमर दर्द, बैक एक की प्रोब्लम की ओर, तो सबसे पहले हाथ हम अपन प्रोबलम है तो और धेरे घुमाएं इसी को उल्टा अभी आप देख रहे हैं कि मेरे दोनों पैर ब्राबर में पास है इसी प्रकार से पास रखते हुए गुमाना है उसके बाद हम अपने पैरों के गैप थोड़ा देंगे इसी प्रकार कमर को और हलका सा बड़ा गोला बना इसी प्रकार से उल्टा दस से बारा बार इससे क्या होगा कि जो स्टिफने सा जाती है बैटकर लगातार गाड़ी चलाने से कंप्यूटर के सामने लगातार काम करने से हम देख रहे हैं कि लगातार लोग आठाट बारा बारा घंटे एक जिगर पर बैटकर काम कर रहे हैं तो एक उनकी कमर पेश्टिफना सा जाती हैं, तो उससे हम बचा जा सकता है, इसके बाद आप इल्कुल सीधे खड़े हो जाएं, हाथों को उपर क्योर ले जाएं सास लेते हुए, वो सास छोड़ते हुए धीरे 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 से नीचे आएं, और बहुत अधिक धीमे से उपर जाएं सास लेते हुए, सास छोड़ते हुए नीचे आए, इसके बाद आप स्थीर खड़े होकर, पेरों में एक हलका सा गयब हो, हलका सा गयब हो, हाथों को सामने क्यों लाएं, उत्कटा सा, इसमें क्या करना हैं, हमको अपनी पीट को, कमर को बिल्कुल सीधे रखते और सास लेते हुपर, धीमिगती से सास शोड़ते हुए नीचे की ओर जाएं, और सास शोड़ते हुए उपर आजाएं, फिर से नीचे की ओर जाएं, सास शोड़ते हुए उपर की ओर जाएं, इसको आप दददस के तीन बार से चार बार कर सकते हैं, अराम से, उसके बाद ह हम दूसरे आसन की ओर बढ़ेंगे, उसका नाम है अर्ध चक्रासन, पूर्ण चक्र तो हम लगाएंगे नहीं, इसलिए हम अर्ध चक्रासन लगाएंगे, दोनों हाथों को कमर पर रखना है, और हल्की सांस लेते हुए, पीछे की ओर जाएंगे, सांस नामने की ओर देखे, इसके बाद फिर से गहरी सांस लेते हुए, पीछे की ओर जाएंगे, सांस छोड़ते हुए, फिर सामने की ओर रहा हैं, तो आपने देखा किस प्रकार हम सांस लेते हुए पीशे की ओर जा रहे हैं सांस शोड़ते हुए सामने की ओर ये बुजूर्ग महिलाएं लोग सभी लोगों के लिए हैं या किसी पार्टिकुलर बच्चे के लिए या किसी एक वर्ग के लिए नहीं है इसको सभी लोग अराम से कर सकते हैं उसके बाद दोनों पैरों में गैब दी हाथ सामने की ओर लाएं हाथों को साइड ले जाएं और गहरी सांस लेते उपर ले जाएं अब कोशिष करें धीरे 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 ऐडाइन हांत जमीन पर आए और अगर किसी का यहां तक आ रहा है तो यहां तक लाएं और धीरे-धीरे कोशिष करें दोने पैरों के बीच ले जाएं हा आथ उपर Cert desa अड़े उपर आ फिर से उपर रिकी हो रहा हैं अभी आजाए इसके बाद आप हाद को फिर सामने के उर लाइए और पैर को सांस लेते हुए इसी तरह आप देखेंगे कि आप अगर लहातार दस से पंदरा दिन करते हैं तो आपकी समस्या धीरे-धीरे करके दूर हो जाएगी उसके बाद आप सामने बैठ कर बिल्कुल सीधा बैठने का प्रयाज करें और उंगलियों को उंगलियों का प्रेयोग करें इस वक्त सांस लेते उंगलिया लाएं इसके बाद हाँ तो हलका सा पीछे ले जाएं एक सपोर्ट के साथ बैठ जाएं और सांस शोंट तो ये पंजो को सामने की ओर खीचें पीछे की ओर ले जाएं सामने की ओर खीचें सांस लेते हुए पीछे ले जाएं इसके बाद क्या करिएं दाहिने पेर को उपर की ओर उठाएं, होल्ड करना है आपर, दस, नव, आठ, साथ, छे, पांच, चार, तीन, दो, एक, नीचे की ओर लाएं, दूसरा पेर, दस, नव, आठ, साथ, छे, पांच, चार, तीन, दो, एक, कमर दर्द के लिए, आपका बटरफलाई, जो हम बच्प कर सकते हैं, कुछ आसन कर सकते हैं, उनके बारे में जानने का प्रयास करें, आपको सबसे पहले शेधा लेट जाना है, दोनों हाथों को साइड में ले जाएं, दाहिने पैर को उठाएं, और बाई यह और ले जागे, आपके से धीरे से आप होल्ड करें यहां, दुके, नीचे ले जाएं, दूसरा पैर उपर की ओर लाएं, दूसरी ओर ले जाएं, रुखें, तस, नो, आप, साथ, छे, पाँच, चार, तीन, दो, एक, इसके बाद आप दोनों पैरों को मोड़ कर नीचे रखें, और गहरी सांस लेते हुए, कमर को उपर की ओर ले जाएं, आठ, साथ, छे, पाँच, चार, तीन, दो, एक, नीचे आएं, इसकी हम आठ से दस बार आराम से कर सकते हैं, अगर समस्या ज़्यादा है, तो दो से तीन बार तो जरूर करें, तो जरूर करें, तो इसके बाद पावन मुक्तासन जो है, ये एक बहुत अच्छा कमर के लिए अगर हम इसको अच्छे से कर सकें तो झाहिने पैट को आप सबसे पहले मोड़ी, अगर आप उपर से पकड़ सकते हैं, तो ठीक है, अगर आप अंदर कीवोर से पकड़ सकते हैं, तो बहुत अच्छा है, और गहरी शांस लेते हुए, अपनी चिन को तोड़ी को गुर्ने से सटाएं और होल्ड करें आठ से दस सिकेंड तुकने के बाद दूसरा पैर इसी प्रकार से जहरी सांस भड़ते हुए तो आप देख रहें किस प्रकार से हो अपन मुकतासन दोरा अपना कमर का दर्द दूर कर रहे हैं इसके बाद दोनों हाथ आप अपने सर के पीछ ले जाएं दोनों पैरों को फोल्ड करें और धीमिंगर्ति से मकरासन का प्रकार करें देखके चाहो महसूस करें कमर पर साइट्स पर इसी प्रकार दूसरी हो फिर से एक बार इसको आप दस से बारा बार कीजिए होत अधिक्तुरंत आप मिलेगा आपको यह हमने बात करी कुछ सिधालेटकर इसके बाद कुछ आसन है जो हम उल्टा लेटकर भी कर सकते हैं जैसे सबसे पहले तो आप पेटकल पेटके बला जाएं सबसे पहले हम बात करेंगे भुजंगासन की जो एक सिद्धासन साभीत हो सकता है आपके कमर दर्द के लिए तो दोनों हाथों को अपने चेश्ट के पास नाएं हैदर के पास और गहरी सांस लेते उपर के और उठें कि सांस चोड़ते हो नीचे जाएं अगर समस्या जादा है तो हातों को माताय बहने सामने की और भी रख सकती है और गहरी सांस लेते हो ऐसे इस प्रिकार से उठें कि नीचे की ओर जाएं फिर से एक बार उठें अगर समस्या आप बहुता दिखें तो आप किसी युगाचारी या डॉंक्टर की सलाहा चरूर लें आसन करने से पहले उसके बाद दोनों हाथ पैरों को फोल्ड करें धन्रुस आसन कोशिश करें करने की जितना हो पाई कि अगर देरे देरे से अगर वो जंग आसन में थोड़ा सा अगर परवत आसन में आए और धीरे धीरे करके अपनी एडियों को जबीन से चुआने का प्रयास करें अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें